नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे class 9th English के सेकंड टर्म के Most Important Questions को। अब ये Most Important Questions कौन से? वो क्वेश्चंस जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, जिनके आपके सेकंड टर्म के एग्जाम में आने के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं। यहाँ पे मैंने दो टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड किया। एक तो वो क्वेश्चंस जो आपके प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम्स में कंटिन्यूसली रिपीट होते रहें, यानी कि उनके आने के चांसेस हमेशा ज़्यादा रहते हैं। सेकंड वो क्वेश्चंस है जो चैप्टर के मेन थीम को कवर करते हैं। इनको हम लास्ट मोमेंट क्वेश्चंस भी कह सकते हैं, यानी कि जैसे हमारा एग्जाम है, आज ही हमारा एग्जाम है, तो एग्जाम से पहले हम 2 या 4 घंटे पहले वो क्वेश्चंस रिवाइज करते हैं जिनके हमें लगता है कि आने के चांसेस सबसे ज़्यादा है। तो ये उसी टाइप के क्वेश्चंस है। क्या करना है आपको, आपके इन क्वेश्चंस को देखना है। आपको लगता है कि इनमें से कोई क्वेश्चन ऐसा तो नहीं है जो आपने पहले तैयार नहीं किया है। अगर ऐसा कोई क्वेश्चन इस सीरीज में दिया गया और आपने तैयार नहीं किया तो वो क्वेश्चन आपको अच्छे से रिवाइज करके जाना है। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक एक करके हम सभी चैप्टर्स की बात करेंगे। पहले मोमेंट्स की बात करेंगे, उसके बाद बिहाइव प्रोज की बात करेंगे, उसके बाद हम बात करेंगे पोइट्री सेक्शन की। तो यहाँ पे सबसे पहला जो हमारा, अ, चैप्टर रहेगा Weatheringthestorminersamama. ओके, ये हमारा चैप्टर रहेगा। इस चैप्टर में से 4 क्वेश्चन हमारे बनेंगे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट में से हैं, जिनके आपके एग्जाम में आने के चांसेस रहेंगे। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, how did Prashant a teenager help the people of his village. Prashant अपने गांव वालों की कैसे हेल्प करता है, ये इस चैप्टर का वैसे मेन थीम है, ओके, मेन सेंट्रल पार्ट है, तो वो हमें यहाँ पर बताना है। सेकंड यहाँ से क्वेश्चन बनता है, how were the orphans and the widows resettled. ये कई बार अलग से पूछ लिया जाता है, हम एक साथ ही करेंगे कि ऑर्फन्स जो अनाथ थे, जो विडोज विधवा थे, तो उनको कैसे रीसेटल किया था प्रशांत ने अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर के। थर्ड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट में क्वेश्चन बनेगा, what havoc had the super cyclone wreaked in the life of the people of Odisha. Odisha के लोगों की लाइफ को किस तरीके से हिला दिया था उस साइक्लोन ने, यानी कि उसके क्या इफेक्ट्स रहे थे वो हमें यहाँ पर बताना है। उसके बाद फोर्थ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट में रहेगा, ये आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेगा। और do you think Prashant is a good leader, क्या आपको लगता है कि प्रशांत एक अच्छे लीडर हैं? Do you think young people can get together to help people during natural calamities. यहाँ पे पहला क्वेश्चन जो पूछा गया कि आपको लगता है कि प्रशांत एक अच्छा लीडर है, और सेकंड हमें पूछा गया कि क्या आपको लगता है कि यंग जो लोग होते हैं वो इस प्रकार के नेचुरल जो क्लैमिटीज़ होती है उसमें दूसरों की हेल्प कैसे कर सकते हैं या कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ओके, ये लॉन्ग के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये 4 क्वेश्चन रहेंगे आपके इस चैप्टर में से। नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर रहेगा thelastleaf. Thelastleaf की अगर बात करें तो यहाँ से भी 4 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे। इसमें फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा, what was Johnsy suffering from. Johnsy के साथ क्या समस्या थी, and why wasn't Johnsy recovering even after the doctor treated her every day. कि जॉन्सी है उसको क्या प्रॉब्लम थी, वो निमोनिया हो चुका था उसे, और वो रिकवरी क्यों कर, क्यों नहीं हो पा रही थी, डॉक्टर उसको ट्रीट कर रहा था। तो मेन हमने जैसा चैप्टर में स्टडी किया कि वो नेगेटिव इंटेंशन उसके माइंड में ये आ चुका था कि she is not going to get well, कि वो ठीक नहीं होने वाली। ओके, ये हमें बताना है।
सेकंड है how did Johnsy associate herself with the falling of leaves? पत्ते गिरने के साथ कैसे उसने एसोसिएट कर लिया था? उसने एसोसिएट कर लिया था कि भाई लास्ट जो लीफ जैसे गिरेगा तो वैसे ही उसकी भी डेथ हो जाएगी। थर्ड जो क्वेश्चन है, what was Behrman's dream, how did it come true? Behrman का ड्रीम क्या था और वो कैसे वो ट्रू होता है, किस तरीके से वो उसको फुलफिल कर पाते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, how was Behrman, who was Behrman and what was his masterpiece? ये दोनों क्वेश्चन है, ये हर बार आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं, यानी कि इनमें से कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहा तो इस बार भी चांसेस रहेंगे कि इनमें से कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेगा। तो बेरमन कौन था और उसकी मास्टरपीस क्या थी या उसको मास्टरपीस क्यों कहा गया। ओके, तो ये क्वेश्चंस रहेंगे आपके द लास्ट लीफ चैप्टर में से। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर है Ahouseisnotahome. ओके, तो यहाँ से हमारे जो क्वेश्चन बनेंगे फोर क्वेश्चन रहेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट में। फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा how did Jane's mother save important documents from burning house? Burning house से जो जेन्स मदर है वो कैसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को बचा पाती है। सेकंड है why does the author break down in tears after the fire? Fire के बाद जब फायर को लगभग बुझा दिया जाता है चार पाँच घंटे के बाद, तो जो ऑथर है वो रोने लगते हैं, क्यों, ऐसा क्या होता है, वो हमें यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। What help did the author get from his schoolmates after the fire accident? Fire accident के बाद स्कूलमेट से ऑथर को किस टाइप की हेल्प मिलती है? इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये इसके सेंट्रल आइडिया से जुड़ा हुआ है इस चैप्टर के। उसके बाद फोर्थ जो क्वेश्चन रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट में, what is the meaning of the my cat was back and so was I? Had the author gone everywhere? Why does he say that he is also back? कि माई कैट वाज बैक, कि मेरी कैट वापस आ गई थी, मैं भी वापस आ गया, ऐसे वो क्यों कहता है? क्या वो कहीं गया हुआ था या फिर इसका मीनिंग क्या है, ये हमें बताना है। तो ये भी काफ़ी बार आपके एग्जाम में रिपीट हो चुका है। ओके, नेक्स्ट चैप्टर की बात करेंगे। नेक्स्ट हमारा चैप्टर रहेगा यहाँ पर द बैगर। बैगर चैप्टर की जो कि मोमेंट्स का लास्ट चैप्टर है हमारा। यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, has Lushkoff become a beggar by circumstances और बाय चॉइस? कि वो भिखारी बनते हैं, बैगर बनते हैं, सर्कमस्टांसेस कुछ ऐसी होती है या फिर वो अपनी मर्जी से बनते हैं कि चलो भाई इस यही ठीक है, कुछ करना नहीं पड़ेगा, ये हमें बताना है। What reasons does he give to Sergei in, uh, for his telling lies? कि वो झूठ बोलने के पीछे सर्जई को क्या कारण बताता है। ओके, सर्जई को हमें ये बताना है। How did Olga react to the beggar? Beggar को लेकर के ओल्गा का शुरुआत में क्या रिएक्शन होता है, ये हमें बताना है। How did Sergei help the beggar in changing his ways? अपने वेज को, अपने लाइफ को चेंज करने में कैसे सर्जई उसकी हेल्प करते हैं। Why did beggar show gratefulness for Olga? Olga के लिए वो एक तरह से ग्रेटफुलनेस शो करता है एंड में जाकर के, ऐसा क्यों? ओके, ये हमें बताना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे इस चैप्टर में से।
उसके बाद हम बात करेंगे बिहाइव की। बिहाइव बुक को अगर देखा जाए तो यहाँ पे फर्स्ट हमारा चैप्टर रहेगा पैकिंग। यहाँ से भी हमारे कुछ Most Important Questions बनेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how many characters are in the chapter packing, name them. कितने करैक्टर हैं, क्या नेम है उनके, ये हमें बताना है। What horrible idea occur to Jerome a little later, थोड़ी देर के बाद जेरोम के माइंड में एक आइडिया था, वो आइडिया क्या था, हॉरिबल आइडिया की बात की गई है डिटेल में, तो वो हमें बताना है। Why did the narrator volunteer to do the packing, ये लगभग सा श्योर मान के चलो कि आपके एग्जाम में रहेगा कि नरेटर है वो वॉलंटियर मतलब कहता है कि भाई मैं करता हूँ पैकिंग, ऐसा क्यों कहता है? Because he wanted to show his skills, वो अपनी स्किल्स को शो करना चाहता था। ये लगभग सा श्योर टाइप का क्वेश्चन है। उसके बाद how did George and Harris react to Jerome's offer to the packing. Jerome का जब ऑफर होता है कि चलो मैं पैकिंग करता हूँ, तो उनका रिएक्शन क्या होता है? Did Jerome like their reaction, क्या उसे पसंद आता है? बिल्कुल पसंद नहीं आता, because, uh, he was thinking that कि वो सिर्फ ऑर्डर देगा, पैकिंग वो करेंगे, लेकिन वो तो बैठ गए कि पैकिंग भाई तू ही कर। ओके, उसके बाद फिफ्थ है, where did Jerome finally find the toothbrush. Toothbrush जो खो जाता है, जिसके लिए सब कुछ पैकिंग को अनपैकिंग करना होता है, वो फाइनली मिलता कहाँ है? ओके, तो ये Most Important Questions रहेंगे द पैकिंग चैप्टर में से। नेक्स्ट हमारा चैप्टर है रीच फॉर द टॉप, काफ़ी लेंथी चैप्टर है, से-, अ, टू पार्ट्स यहाँ पर दिए गए। इसमें हमारे कुछ इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन रहेंगे, what motivated Maria to keep going, वो क्या था जिसने मारिया को, मारिया शारापोवा को मोटिवेट किया कि वो आगे बढ़ते रहें, अपने टारगेट को अचीव करें। How did Maria achieve her success, Maria अपनी सक्सेस को कैसे अचीव करती है। थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट में रहेगा, what difficulties did Santosh face in her childhood, Santosh बचपन में किस टाइप की, अ, डिफिकल्टीज को फेस करती है। Okay, why was the holy man who gave Santosh mother his blessing surprised. Holy man जो संतोष की मदर को ब्लेसिंग देता है वो सरप्राइज क्यों हो जाता है, ये स्टार्टिंग में ही, चैप्टर के बिगनिंग में ही ऐसा कुछ बताया गया। तो ये हमारे Most Important Questions रहेंगे रीच फॉर द टॉप में से। ओके, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर दिया गया द बॉन्ड ऑफ लव, इस चैप्टर की अगर बात करें तो यहाँ से हमारे थ्री Most Important Question बनेंगे। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा why was Bruno sent to the zoo. लगभग मान के चलो कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहने वाला है। ओके, ब्रूनो को जू क्यों भेजा गया था? बिकॉज, uh, वो इतना बड़ा हो चुका था, घर पे नहीं रखा जा सकता था, दैट वाज वाई कि उसे वहाँ पे जू में भेज दिया गया था। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट भी रहेगा identify any two instances from the story which show that the author and his wife treated Bruno as a family member. हमें बताना है दो इंस्टांसेस, दो एग्जाम्पल देने हैं जिससे हमें पता चलता हो कि वो ऑथर और उनकी वाइफ है वो ब्रूनो को फैमिली मेम्बर की तरह ट्रीट करते थे। ओके, ये हमें दो एग्जाम्पल देकर ही बताना है, जैसे वो खाना उनके साथ शेयर करते थे, साथ साथ उसको एज ए फैमिली मेम्बर की तरह अपने साथ ही रखते थे। क्लियर, उसको नाम भी बाबा दिया गया था अपने बच्चे की तरह, और जो कल्चर है अपनी इंडियन कल्चर की तरह। ओके, उसके बाद थर्ड जो क्वेश्चन ये रहेगा, animals to feel the pain of separation. Animals को भी किसी से दूर जाना, अपने से दूर जाना, उनको भी अच्छा नहीं लगता, उनको भी पेन फील होता है। Explain with reference to the story of the bond of love, यहाँ से एग्जाम्पल लेते हुए हमें एक्सप्लेन करना है, ये एक सेंट्रल आइडिया रहेगा इस चैप्टर का। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, चैप्टर रहेगा हमारा if I were you. Okay, इस चैप्टर में से हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। Who was the intruder in Gerard's house, कौन था घुसपैठिया, कौन था? Why did he break into the Gerard's house, into his house, उसके घर में क्यों एंट्री करता है? Why did the intruder say they can't hang me twice, वो ऐसा क्यों कहता है कि मुझे दो बार नहीं लटकाया जा सकता, दो बार नहीं मारा जा सकता? Why did the intruder not kill Gerard immediately, Gerard को तुरंत वो नहीं मारता, क्यों? और how did Gerard befool the intruder, वो किस तरीके से उसे मूर्ख बनाता है एंड में। तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे इस चैप्टर में से। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा दिया गया है नो मैन आ फोन, यहाँ से हमारे क्वेश्चन रहेंगे। तो ये हमारा पोइट्री सेक्शन यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। How does the earth unite us, इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। How does the earth unite us, कैसे हमें एक करती है, कैसे हमें जोड़ती है सब लोगों को। What is the central idea of the poem, poem का सेंट्रल आइडिया क्या रहेगा। How do the people hate their brothers, are they right, कैसे वो एक दूसरे से नफरत करते हैं, क्या वो सही है। तो ये तीन ही क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा पोएम रहेगी ऑन किलिंग अ ट्री, यहाँ से हमारा जैसे फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया, can a simple jab of knife kill a tree, why not. ये लगभग श्योर मान के चलो कि आपके एग्जाम में रहने वाला है। ओके, क्या सिंपल जो अगर हम नाइफ से कट लगा दें क्या इससे पेड़ खत्म हो जाता है, वाई नॉट, क्यों नहीं, ये हमें बताना है। What finally kills the tree, finally tree को अगर मारना हो ओके तो क्या करना होगा। What message does the poet want to convey through this poem, इस पोएम से पोइट है क्या मैसेज कन्वे करना चाहता है, ये भी हमें यहाँ पे बताना है। What is the meaning of bleeding bark का क्या मतलब है यहाँ पर, व्हाट मेक्स इट ब्लीड, और किससे वो ब्लीड यानी कि वो जो भी लिक्विड निकलता है तो उसको ऐसा क्यों कहा गया, कैसे वो निकलता है। ओके, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे on killing a tree poem में से। नेक्स्ट जो हमारा रहेगा, लास्ट जो हमारी पोएम है the snake trying, the snake trying में यहाँ पे एस एन ए की स्पेलिंग ही रॉन्ग है। The snake trying, what was the snake trying to do and why, snake क्या करने की कोशिश करता है और क्यों। और सेकंड क्वेश्चन रहेगा how did the snake escape itself, कैसे अपने आप को छुपा लेता है, ओके, वहां से गायब होता है। How, how can you say that the snake was harmless, आप कैसे कह सकते हो कि स्नेक हार्मलेस था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। ओके, तो ये टोटल आपके वो क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इन क्वेश्चंस में से बहुत सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी आप रिवाइज कर चुके होंगे। कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं जिनके ऊपर आपने फोकस नहीं किया होगा, तो उनको आप फटाफट जल्दी से देख लीजिए और अच्छे से तैयार कर लीजिए।
तो ये था एक important helpful video. I hope so कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, डायरी एंट्री भी आपके एग्जाम में रहने वाली है, उसकी एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दी गई है। Class 9th English एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी, तो उस प्लेलिस्ट में ये मिल जाएगा। ऐसे ही आपका अनसीन पैसेज के क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो अनसीन पैसेज को एग्जैक्टली कैसे सॉल्व करना होता है कि हम पूरे मार्क्स ले पाए, तो उसके ऊपर भी मैंने एक अलग से सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो उसको भी आप वहीं से क्लास 9th English playlist से देख सकते हो। इसके साथ साथ ये सारे वीडियोज़, अगर आपको लिंक वहाँ नहीं मिल पा रहे तो ये सारे वीडियोज़ है शेयर किए गए, रिसेंटली शेयर किए गए टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो वहाँ से भी आप लिंक एक्सेस कर सकते हो। आज के लिए बस इतने। Thank you, bye bye, have a nice day.